जय हिंद, नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में हम लोग ssc Gd 2024 के लिए इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और प्यारे साथियों उनसे रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी आपकी ssc Gd 2024 के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है वो भी इन सभी प्रश्नों में हम लोग वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें। इस प्रकार के वीडियो का आज हमारा दूसरा पार्ट है। इससे पहले हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने पिछला पार्ट नहीं देखा तो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, जहां जाकर पिछला पार्ट भी आप देख सकते हैं। इस क्लास का पीडीएफ डेली आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, जिससे आपको सभी क्लास का नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाएगा। तो आइए चलते आज का पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अपने गुणों में क्षार धातुओं के साथ साथ हेलोजन की तरह व्यवहार करता है? तो उस तत्व का नाम आपको याद रखना है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और हाइड्रोजन को याद रखिएगा अधातु के रूप में वर्गीकृत किया गया है आवर्त सारणी के अंदर। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, भारत में जनगणना के संबंध में एनपीआर पूर्ण रूप क्या है? मतलब एनपीआर जनगणना से रिलेटेड ये शब्द है, इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो वेरी मोस्ट और आईएमपी क्वेश्चन जो पिछले एग्जाम के अंदर पूछा गया, तो सही जवाब होगा नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनपीआर मूल रूप से देश के निवासियों का एक रजिस्टर है, हम ये कह सकते हैं, जिसमें देश के सभी सामान्य निवासियों की क्या सूची होती है। ठीक है ना, तो एनपीआर से आपको ये जानकारी याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किसने अक्टूबर 2022 में भारत के दिवसीय भारत के दो दिवसीय पीएम किसान सम्मान सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो भारत का जो दो दिवसीय पीएम किसान सम्मान सम्मेलन हुआ था 2022 में, इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, एग्जाम में ये पूछ ले सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो आपको याद रखना इस सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में हुआ था। क्वेश्चन नंबर चार हमारे पास है, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ठीक है ना, यानी कि हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय का युद्ध जो हुआ था वो नर्मदा नदी के तट पर हुआ था। कब हुआ था अगर एग्जाम में पूछे तो आपको याद रखना 618 ईस्वी में ये युद्ध हुआ था। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर इस युद्ध में विजय कौन हुआ था, तो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था और पुलकेशिन द्वितीय ने इस युद्ध में विजय हुआ था।
अगला क्वेश्चन, भारत में दूसरी बार एशियाई खेलों का आयोजन किस वर्ष किया गया था? तो दूसरी बार भारत में एशियाई खेलों का आयोजन उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, एग्जाम में पूछ ले कि पहले एशियाई खेलों का आयोजन कब किया गया था, तो उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था और नई दिल्ली में किया गया था। अगला क्वेश्चन, माइक्रो फाइनेंस एक सेवा है, तो माइक्रो फाइनेंस एक किस प्रकार की सेवा है? सॉफ्टवेयर, उत्पादन, उत्पादन, वित्तीय, अपशिष्ट प्रबंधन। तो इसका राइट आंसर वित्तीय आपको याद रखना, यानी ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, आठ अगस्त 2022 से प्रभावी राष्ट्रीय अवसंरचना वित्त पोषण एवं विकास बैंक के नए प्रबंध निदेशक कौन हैं? तो राइट आंसर आपको याद रखना है राज किरण राय। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सागा दाव किस राज्य का त्योहार है? तो सागा दाव आपको याद रखना ये सिक्किम का एक त्योहार है। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा ये त्योहार जो है सिक्किम में बौद्ध समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला एक त्योहार का नाम है सागा दाव। अगला क्वेश्चन, 2018 में भरतनाट्यम में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार किसने जीता? तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भरतनाट्यम में जीतने वाले का नाम आपको याद रखना है राधा श्रीधर। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा। अगर एग्जाम के अंदर पूछ ले मणिपुरी में, मणिपुरी में ये जो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार है ये किसने जीता, तो आपको याद रखना अखम लक्ष्मी देवी, जो ऑप्शन नंबर चार है इन्होंने। अगला क्वेश्चन, भूकंप की तीव्रता मापने का पैमाना क्या है? तो राइट आंसर आपको याद रखना है मार्केली स्केल। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, भूकंप मापने का पैमाना। जबकि याद रखना रिक्टर स्केल जो आपको दिया है ये रिक्टर स्केल के द्वारा भूकंप का परिणाम मापने के लिए उपयोग किया जाता है। तो परिणाम मापने के लिए रिक्टर स्केल और उसके बाद तीव्रता मापने के लिए मर्केली स्केल, दोनों स्केल का नाम भूकंप से रिलेटेड मोस्ट आईएमपी है। अगला क्वेश्चन है, बिहू नृत्य किस राज्य में लोकप्रिय है? तो प्यारे साथियों बिहू असम में एक लोकप्रिय नृत्य है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और पंजाब का लोक नृत्य आपको क्या याद रखना है? भांगड़ा। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश से क्या याद रखना है? एक तो याद रखना आपको बुआ, और उसके बाद दूसरी अगर बात करें तो याद रखना है चालो, और उसके बाद अगला नृत्य आपको याद रखना है पोपीर। ये तीनों नृत्य मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। और बिहार से अगर बात करें बिहार के लोक नृत्य की, तो आपको पता होगा एक तो जट जटिन, ये कहाँ पर है? बिहार में मन, किया जाने वाला नृत्य है। और एक आपको याद रखना है बाखो बखेन, यानी कि बाखो और उसके बाद बखेन, ये दोनों नृत्य आपको किससे याद रखना है? बिहार से।
अगला क्वेश्चन है, पौधों में स्वतंत्र रूप से संगठित संवाहक नलियों के रूप में कितने पथ निर्मित होते हैं? तो इसका राइट आंसर आपको याद रखना है दो, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति ने निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में वृद्धि की? तो भारत में हरित क्रांति ने याद रखिएगा गेहूं के उत्पादन में वृद्धि की, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और भारत में हरित क्रांति के जनक आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, एम ए स्वामीनाथन आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, दसवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य बढ़ाना है, किसको बढ़ाना है? तो याद रखिएगा प्रति व्यक्ति आय, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर एग्जाम के अंदर पूछ ले दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी, तो अवधि से आपको याद रखना है 2002 से तो 2007 तक ये पंचवर्षीय योजना चली थी, दसवीं पंचवर्षीय योजना। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना दिल्ली में है ना कहां पर हुई थी? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना दिल्ली में याद रखिएगा फिरोज शाह कोटला मैदान में हुई थी। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये एक क्रांतिकारी संगठन था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। पहले साथियों इसकी स्थापना एग्जाम में पूछ सकता है तो 1928 भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, शॉर्ट पुल में शॉर्ट जो एक धातु की गेंद है, पुरुषों और महिलाओं के लिए उसका वजन कितने किलोग्राम होता है? तो पुरुषों के लिए कितना होता है और महिलाओं के लिए कितना होता है? तो ऑप्शन नंबर एक सही जवाब आपको याद रखना है। पुरुषों के लिए सात दशमलव दो छह किलोग्राम जबकि महिलाओं के लिए चार किलोग्राम होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, यूपीएससी के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो प्यारे साथियों यूपीएससी के सदस्यों का कार्यकाल याद रखना है, है ना, यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। क्लियर ना। उसके बाद यूपीएससी का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछ सकता है, तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग। और इसकी स्थापना आपको याद रखना एक अक्टूबर 1926 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, देश की रक्षा करने और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा के लिए तत्पर रहने का उल्लेख में तहत किया गया है। तो राइट आंसर आपको याद रखना है मूल कर्तव्यों, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट हो जाएगा। और वर्तमान में हमारे मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो याद रखना ग्यारह, ग्यारह मौलिक कर्तव्य। और मूल अधिकार कितने अगर एग्जाम में पूछ ले तो छह मौलिक अधिकार आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, मिशन इंद्रधनुष का अंतिम लक्ष्य किस वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए सभी उपलब्ध टीकों के साथ पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करना है? तो मिशन इंद्रधनुष का संबंध आपको याद रखना दो वर्ष से अधिक आयु तक के बच्चों के लिए सभी उपलब्ध टीकों के साथ पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करना है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षेत्र भारत में लगभग 60% औषधालय चलाता है? तो उस क्षेत्र का नाम आपको याद रखना है निजी क्षेत्र। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों, ये थे वेरी मोस्ट और इम्पोर्टेंट बीस क्वेश्चन जो आपको पर डे इसी तरह से पढ़ते रहना है और जो जानकारी नहीं याद है आपको उसे लिख लेना है और उसका बार-बार रिवीजन करना है। आप यकीन मानेगा एग्जाम के अंदर अगर आप डेली सीरीज को पढ़ेंगे सिंगल क्वेश्चन भी गलत होने के चांसेस नहीं होंगे अगर पूरी ईमानदारी से आप डेली पढ़ते। एग्जाम तक काफ़ी सभी तरह के क्वेश्चन आपको कवर करा दिए जाएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वाले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।